Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश विधानसभा सेक्रेटरिएट से जो लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में। तो जितने भी इंपॉर्टेंट पोस्ट निकली है उसको डिस्कस करेंगे। अगर आप उसकी क्वालिफिकेशन के अंडर आते हो तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो, किस तरीके से करना है, क्या सिलेबस रहेगा, सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, थोड़ा सा टाइम निकाल कर। आगे बढ़ने से पहले दो चार चीजें मैं आपको क्लियर कर दूं। देखिए, हिमाचल प्रदेश कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए आप करंट अफेयर पढ़ते ही होंगे, इंपॉर्टेंट भी होते हैं, आजकल तो एग्जाम में वही पूछे जा रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है एक करंट अफेयर शॉर्ट्स चैनल का, तो आप उसको जाकर जो है वो जरूर विजिट कीजिएगा। वहां पर आपको 60 सेकंड में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो पता लगेगी। सेकंड बात, क्लर्क सेक्रेटरिएट का एग्जाम जो है वो आ चुका है, तैयारी आपकी अब तक हो चुकी होगी, तो अपनी तैयारी को रिवाइज आप हमारे साथ कर सकते हो, कोर्स ज्वाइन कर सकते हो GK STUDY ऐप पर जाकर, जहां पर आपको कूपन कोड यूज करना है क्लर्क 2022, जिससे आपको अच्छा खासा डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। 499 में आपको हर सिलेबस की इंपॉर्टेंट नोट्स और जो एमसीक्यूज वगैरह होते हैं सभी मिलेंगे, तो जरूर जाकर ज्वाइन कीजिएगा। बात करते हैं एडवर्टाइजमेंट के बारे में। तो सबसे पहले आप जो है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो इस पोस्ट के लिए। पोस्ट को देखने के बाद, पूरी वीडियो देखने के बाद, तो ऑफिशियल वेबसाइट है e vidhan dot nic dot in, इस पर जाकर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। लास्ट डेट जो रखी गई है वो 28 सितंबर रखी गई है 2022। और अगर आप बिलोंग करते हो ट्राइबल एरिया से, जैसे किन्नौर, लाहौल स्पीति, पांगी और भरमौर चंबा डिस्ट्रिक्ट के, या फिर डोडरा क्वार सब डिवीजन जो शिमला की आती है, तो आपके लिए टाइमिंग रखी गई है 10 अक्टूबर तक। ठीक है, 10 अक्टूबर तक आप जो है वो भेज पाओगे। बट अगर आप उससे अलावा कहीं रहते हो तो 28 सितंबर आपके लिए लास्ट डेट रहेगी। बात करते हैं पोस्टों के बारे में। सबसे पहला है रिपोर्टर हिंदी गैजेटेड। ठीक है, इसका पे स्केल जो रहेगा वो 48,700 से 1,54,300 रहेगा। और इसमें पोस्टें जो है वो जनरल की निकली है, यानी कि अनरिजर्व्ड की निकली है, जनरल की नहीं बोलेंगे, अनरिजर्व्ड की बोलेंगे। दो पोस्टें निकली है। असेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। बट दूसरी चीज यहां पर क्या है कि आपको शॉर्ट हैंड जो टाइपिंग है वो आनी चाहिए, उसके साथ साथ जो है वो आपको दूसरी टाइपिंग भी आनी चाहिए, यानी कि दोनों में आपको शॉर्ट हैंड भी देनी पड़ेगी और उसके साथ साथ टाइपिंग टेस्ट भी देना पड़ेगा। उसके बारे में यहाँ पर मैं बात करता हूँ। उसके साथ साथ डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या है कि अगर आपको रिपोर्टिंग में जो है वो एक्सपीरियंस है, ये पर मतलब कि नेसेसरी नहीं है, बट बोला गया है कि डिजायरेबल, तो आपको जो है वो मतलब कि मतलब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस आपको मिल सकती है। ठीक है, बाईलिंगुअल कंपिटेंस अगर आपके पास है तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसीजर बता देता हूँ, सिलेबस बता देता हूँ। रिटन टेस्ट जो रहेगा वो 100 मार्क्स का रहेगा, 120 मिनट आपको जो है वो टाइमिंग मिलेगी। इसमें क्या है कि जो आपका पार्ट वन रहेगा, ठीक है, उसमें जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के 50 मार्क्स आएंगे और सेकंड में जनरल हिंदी के जो है वो 50 मार्क्स आएंगे। ठीक है जी, ये चीज याद रखिएगा। और आपको क्वालिफाई करने के लिए 50% यानी कि 50% हर एक सेक्शन में लेना जरूरी है, यानी कि पार्ट ए में भी और पार्ट बी में भी आपको जो है वो 50-50% आपके मार्क्स आने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप सेकंड में, अब ये हिंदी का है तो यहाँ पर हिंदी के ऊपर जो है वो आपका ज्यादा जोर रहेगा।
शॉर्ट हैंड की बात करें तो short hand test will be hundred marks, hundred marks का आपका शॉर्ट हैंड होगा, जिसमें 60 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, ठीक है जी। पांच परसेंट एरर आपको जो है वो अलाउ होंगे। तो शॉर्ट हैंड भी आपको आना चाहिए हिंदी में, ठीक है। उसके बाद टाइपिंग भी जो है वो आपकी हिंदी में होगी, क्योंकि हिंदी के लिए है, तो 40 वर्ड पर मिनट स्पीड जो है वो यहाँ पर मांगी गई है। उसके बाद क्या है कि कृति देव में आपको टाइपिंग, जो कृति देव टेन फंट होता है उसमें आपको टाइपिंग आनी जरूरी है। तो ये आपको पता ही है कि भाई जब रिपोर्टर हिंदी में ही है तो हिंदी का सारा सेक्शन होगा, ग्रेजुएट अगर आप हो, और उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा हंड्रेड टेन मार्क्स का, सॉरी, ठीक है, हंड्रेड का नहीं टेन का। तो ये पूरा प्रोसीजर आपका रहने वाला है। आप अगर इसके लिए अप्लाई, Salary भी अच्छी खासी है, अगर आप इसके लिए अप्लाई कर, करना चाहते हो, ग्रेजुएट हो और हिंदी में आपकी टाइपिंग अच्छी है, तो आप इसके लिए अप्लाई जो है वो कर सकते हो। नेक्स्ट पोस्ट की बात करते हैं, वो आपकी junior translator class three non gazetted अट्ठाईस हजार नौ सौ से इक्यानवे हजार छह सौ। ग्रेजुएट अगर आप किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें रिटन टेस्ट जो है वो हंड्रेड मार्क्स का है और दो घंटे की ड्यूरेशन है। सबसे पहला पैंतालीस मार्क्स के आपकी जो है वो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा containing translation of Hindi and English passage, ठीक है। आपको हिंदी और इंग्लिश पैसेज दिया जाएगा, उसकी आपको ट्रांसलेशन करनी है। ट्रांसलेशन स्किल्स आपकी चेक की जाएगी, knowledge of Hindi and English language आपको जो है वो दिया जाएगा, ठीक है जी। और जो पार्लियामेंट्री डिबेट्स में हिंदी यूज होती है, ठीक है, या लैंग्वेज यूज होती है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाएंगे। फ्रेजेस हो गए, नॉलेज ऑफ डिस्कशंस हो गई, वो सारी चीजें आपसे पूछी जाएगी, ठीक है जी। उसके बाद सेकंड जो होगा वो 55 मार्क्स का होगा, जिसमें आपके जनरल अवेयरनेस, हिंदी और इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। इसमें भी सिंपल सा है कि जो है वो 50% आपको मार्क्स चाहिए अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हो, बाकी तो मेरिट के ऊपर जो है वो डिपेंड करता है। एक और चीज मैं आपको यहाँ पर बताना भूल गया कि जो भी आपके रिटर्न में ऊपर वाले एग्जाम जो होगा उसमें रिटर्न में जो आपके नंबर होंगे वो आपकी लास्ट जो मेरिट होगी उसमें जो है वो काउंट किए जाएंगे, तो ये चीज भी याद रखिएगा। नेक्स्ट जो है वो है आपकी clerk class three non gazetted, pay matrix जो है वो बीस हजार दो सौ से आपकी चौसठ हजार तक। एसेंशियल क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री अगर आपने की है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। इसके लिए रिटन टेस्ट जो है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा, दो घंटे आपके टाइमिंग होगी, ठीक है जी। और इसमें क्या होगा कि 200 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे जो कि हंड्रेड मार्क्स के होंगे, ठीक है जी, जैसा कि आपका hpssc के द्वारा होता है। तो इसमें जनरल इंग्लिश 25 मार्क्स की आएगी, जनरल हिंदी 25 की आएगी, लॉजिकल रीजनिंग 25 की आएगी, एवरीडे साइंस आपकी 25 की आएगी, एचपी जनरल नॉलेज आपकी 35 की आएगी, general knowledge of India and world आपके 45 क्वेश्चन आएंगे और करंट अफेयर आपके 20 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपके 200 क्वेश्चन जो है वो डिवाइड किए जाएंगे और पासिंग मार्क्स इसमें भी जो है वो 50% है। उसके बाद आपका होगा टाइपिंग टेस्ट यानी कि स्किल टेस्ट, जिसमें जो है वो आपका कंप्यूटर पे होगा और इंग्लिश और हिंदी दोनों में आप दे सकते हो, thirty word per minute in English और twenty five word per minute in Hindi, और हिंदी में अगर आप देना चाहते हो तो आप कृति देव टेन आपको फ्रंट में टाइपिंग करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो ये पूरा सिलेबस जो है वो आपका रहने वाला है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है वो आपकी चौकीदार की है, ठीक है, क्लास फोर, तो अठारह हजार से छप्पन हजार नौ सौ। और अगर आपने मिडिल क्लास क्लर्क में मैं आपको बताना भूल गया, एसटी की जो है वो एक पोस्ट है, ठीक है, और जो जूनियर ट्रांसलेटर था उसमें अन, जन अनरिजर्व की एक पोस्ट थी, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। बाकी जब भी आप अप्लाई करो एक बार नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लें, ठीक है। ये नोटिफिकेशन मैं जो है वो Telegram पर शेयर कर दूंगा, Telegram का लिंक भी आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अब यहाँ पर जो है वो चौकीदार की अनरिजर्व की एक पोस्ट है, तो इसमें पचासी मार्क्स का पेपर होगा, दो घंटे का। एमसीक्यूज जो है वो एक सौ सत्तर आएंगे। General knowledge of Himachal Pradesh and knowledge of Hindi and English of eighth standard ये आपसे पूछी जाएगी और फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है वो आपके यहाँ पर आपको क्वालिफाई के लिए चाहिए, ठीक है। अब फिर यहाँ पर पंद्रह नंबर की इवेल्युएशन भी दी गई है, डॉक्यूमेंटेशन भी दी गई है, जो कि हिमाचल में वैसे खत्म हो चुकी है। माली की बात करें तो यहाँ पर अठारह हजार से छप्पन हजार नौ सौ अनरिजर्व की एक पोस्ट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है वो मिडल रहेगी और सेम पैटर्न जो है वो आपका रहेगा जो कि ऊपर चौकीदार वाले में फॉलो होगा। तो आप इसके लिए अगर आपने मिडल की है या फिर आपके नोन में कोई ऐसा है जिसने मिडल ही की है, ठीक है, या फिर टेंथ पास है, तो आप इसके लिए उन्हें जो है वो सजेस्ट कर सकते हो। एज जो है वो अठारह से पैंतालीस साल रहेगी, ठीक है। आप इसमें अगर दोनों एज के अंडर आते हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। फीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी की अगर बात करें तो रिपोर्टर हिंदी के लिए छह सौ रुपए है, जूनियर ट्रांसलेटर के लिए चार सौ है, क्लर्क के लिए चार सौ है, चौकीदार के लिए दो सौ रुपए फीस है और माली के लिए दो सौ रुपए फीस है। यह है जनरल कैटेगरी वालों के लिए। S C, S T, OBC, BPL of HP reporter के लिए डेढ़ सौ, जूनियर ट्रांसलेटर के लिए सौ, क्लर्क के लिए सौ, चौकीदार के लिए पचास और माली के लिए पचास, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट है अगर अप्लाई कर रहे हैं या फिर एक्स सर्विसमैन ऑफ एचपी है तो कोई भी फीस यहाँ पर नहीं लगेगी, ठीक है जी। मोड ऑफ पेमेंट आपका ऑनलाइन का ही रहेगा, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कैटेगरी आपको जो है वो क्लेम कैटेगरी मतलब कि अगर आप यहाँ पर आपको एज की बात करें तो एज रिलैक्सेशन भी आपको जो है वो मिलेगा, ठीक है। Five year age relaxation, upper age limit is, अगर आप bonafide S C of HP H S T S C OBC हैं तो जो भी आपको एज रिलैक्सेशन मिलती है वो भी यहाँ पर मिलेगी। बाकी नोटिफिकेशन को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, अच्छे से डिटेल में देख लीजिएगा। आपको थोड़ी देर बाद जो है वो Telegram चैनल पर जो है हम दे देंगे, तो इसके लिए जरूर अप्लाई कर लीजिएगा अगर आप इसकी क्वालिफिकेशन के अंडर आते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।